नमस्कार प्रियजनों, RightView Astro चैनल पर आपका स्वागत है। राइट व्यू मतलब सही दृष्टिकोण में सिर्फ महत्वपूर्ण बात। सूर्यदेव का गोचर किसी भी राशि में एक महीने के लिए होता है। मार्च 2022 में 14 तारीख को रात में बारह बजकर सोलह मिनट पर सूर्यदेव मीन राशि में प्रवेश करने वाले हैं। सूर्यदेव का यह गोचर 14 अप्रैल सुबह आठ बजकर इकतालीस मिनट तक जारी रहेगा। मतलब 15 मार्च से 13 अप्रैल तक सूर्यदेव मीन राशि में गोचर करेंगे। इस एक महीने के मीन राशि गोचर काल में सूर्यदेव सभी 12 राशियों पर कैसा प्रभाव डालेंगे, इसकी चर्चा इस वीडियो में होगी। बाकी बचे सभी ग्रहों के राशि गोचर का प्रभाव भी अवश्य रहता है। इसके लिए आप मेरे मासिक राशिफल एवं वार्षिक राशिफल के वीडियो देख सकते हैं। मुख्यतः शनिदेव की मकर राशि से तृतीय दृष्टि मीन राशि पर बनी हुई है। शनिदेव के इस गोचर के कारण सूर्यदेव के मीन राशि गोचर के शुभ फलों में सभी को कुछ कमी अवश्य महसूस होगी, लेकिन अशुभ फलों का प्रभाव बढ़ेगा, इसे याद रखिए। सूर्यदेव मुख्यतः आत्मशक्ति, आत्मज्ञान, जीवन शक्ति, सकारात्मक ऊर्जा, स्वास्थ्य, अधिकार, सरकार, पिता और वरिष्ठ अधिकारी दर्शाते हैं। मीन राशि सूर्यदेव के मित्र बृहस्पति की राशि होकर भी मीन राशि में सूर्यदेव ज्यादा स्वस्थ नहीं होते, क्योंकि एक तो सूर्यदेव अपनी राशि से अष्टम भाव में आते हैं और सूर्यदेव अग्नि तत्व के हैं और मीन राशि जल तत्व की है, इसलिए भी सूर्यदेव के शुभ फलों में वैसे ही कमी रहती है। लेकिन फिर भी कुछ राशियों के लिए इसके अच्छे परिणाम दिखाई देंगे। ये जानने के लिए अंत तक देखते रहिए। सूर्यदेव के अशुभ फलों को कम करने के लिए मेरे इस चैनल पर स्वतंत्र वीडियो उपलब्ध है। चैनल को सब्सक्राइब करके आवश्यकता अनुसार आप देख सकते हैं। ये राशिफल आप अपनी लग्न राशि और जन्म राशि ऐसे दोनों राशियों से अवश्य देखें। अगर आपको जन्म राशि की जानकारी नहीं है, सिर्फ तभी आप नाम राशि अनुसार देख सकते हैं। मेष राशि वालों के लिए सूर्यदेव आपके राशि से आपके पंचम भाव के स्वामी है, मतलब आपके जीवन में संतान, बुद्धि, ज्ञान, प्रेम, कला, पूर्वकर्म एवं आपकी रुचि, इन विषयों पर सूर्यदेव का प्रभाव है। और सूर्यदेव इस गोचर काल में आपके द्वादश भाव से अशुभ गोचर में रहेंगे, इसलिए आपको स्वास्थ्य की चिंता रहेगी। विशेषतः आंखों की शिकायत रह सकती है। आपको आत्मबल में कमी महसूस होगी। संतान का स्वास्थ्य भी प्रभावित हो सकता है। इस समय में शेयर ट्रेडिंग या लॉटरी जैसे क्षेत्र में रिस्क नहीं ले सकते। नुकसान के साथ-साथ खर्चे भी बढ़ेंगे। आपके पिता एवं वरिष्ठ इस कालखंड में आपसे नाराज ही रहेंगे। सरकार संबंधित कार्यों में बाधाएं आएंगी। आपके कुछ महत्वपूर्ण कार्य समय पर पूरे ना होने से आप अस्वस्थ होंगे।
किसी जुर्माने का भुगतान करना पड़ सकता है। दूर की यात्राएं भी आपके लिए थकान भरी रहेगी। व्यावसायिक व्यस्तता के कारण प्रेम संबंधों में दूरियां बढ़ सकती है। अध्यात्म के प्रति आपकी रुचि बढ़ेगी। विद्यार्थियों के लिए समय मिला जुला है। सिर्फ आपको पूरा फोकस अपने पढ़ाई पर करना है। वृषभ राशि वालों के लिए सूर्यदेव आपकी राशि से चतुर्थ भाव के स्वामी है। मतलब आपके जीवन में सुख शांति, घर, जमीन जायदाद, वाहन, खेती, माता, विद्या ऐसे विषयों पर सूर्यदेव का प्रभाव रहता है। सूर्यदेव इस गोचर काल में आपके एकादश भाव से गोचर करेंगे। सूर्यदेव का यह गोचर आपके लिए शुभ फलदायी रहेगा। नौकरी व्यवसाय में बढ़ती पद प्रतिष्ठा के कारण आपको सुख शांति का अनुभव होगा। अपेक्षा से कुछ कम ही सही, लेकिन अधिकारों में वृद्धि जरूर होगी। जान पहचान के बड़े लोग, अधिकार प्राप्त व्यक्ति या सत्ताधारियों के सहयोग के कारण व्यवसाय में विस्तार होगा और धन लाभ भी होगा। जमीन जायदाद के संबंधित अटके हुए सरकारी कामों को गति मिलेगी। इस संदर्भ में पिता का सहयोग भी मिलेगा। घर या वाहन से संबंधित आपकी बड़ी इच्छाएं पूर्ण होंगी। प्रेम संबंध या संतान के विषय में आप कुछ महत्वपूर्ण निर्णय कर सकते हैं। विद्यार्थियों को पढ़ाई में कुछ मुश्किल लगने वाले सब्जेक्ट अब आसान लगने लगेंगे। माता का अस्वास्थ्य आपको चिंतित करेगा, लेकिन सही इलाज मिलने से जल्द ही स्वास्थ्य में सुधार भी आएगा। मिथुन राशि वालों के लिए सूर्यदेव आपके राशि से तृतीय भाव के स्वामी है। मतलब आपके जीवन में भाई बहन, पड़ोसी, छोटी यात्राएं, आपकी कुशलता, प्रचार प्रसार, परिवर्तन, आपके प्रयास, ऐसे विषयों पर सूर्यदेव का नियंत्रण है। सूर्यदेव इस गोचर काल में आपके दशम भाव से गोचर करेंगे और यह गोचर आपके लिए शुभ फलदायी रहेगा। बहुत दिनों से चल रही नौकरी व्यवसाय की दिक्कतों में अब आपको कुछ सकारात्मक बदलाव के संकेत मिलेंगे। आप अपने व्यवसाय की प्रतिष्ठा बढ़ाने के लिए पूरे जोश के साथ प्रयासरत रहोगे। नौकरी व्यवसाय में बड़े बदलाव करने की आपकी कोशिश रहेगी और आपको इसमें सफलता भी मिलेगी। आपके बड़े महत्वपूर्ण कार्य इस कालखंड में पूर्ण भी होंगे। नौकरी व्यवसाय में आपकी जिम्मेदारियां बढ़ेंगी। आपको अपनी कुशलताओं के कारण प्रसिद्धि मिलेगी। सार्वजनिक सामाजिक जीवन में आप अपनी जिम्मेदारियां निभाने में व्यस्त रहोगे। आपके किसी बड़े महत्वपूर्ण कार्य के लिए आपका सार्वजनिक स्तर पर सम्मान होगा। इस कालखंड में आपको भाई बहनों के स्वास्थ्य की चिंता रहेगी। कर्क राशि वालों के लिए सूर्यदेव आपके राशि से द्वितीय भाव के स्वामी होने के कारण आपके जीवन में आपका परिवार, धन संपत्ति, आपका वक्तृत्व, मूल्यवान चीजें, निवेश ऐसे विषय सूर्यदेव के नियंत्रण में है। सूर्यदेव इस गोचर काल में आपके नवम भाव से गोचर करेंगे। सूर्यदेव का यह गोचर आपके लिए सामान्य रहेगा। इस गोचर काल में आपको पैतृक संपत्ति प्राप्त हो सकती है।
पारिवारिक जीवन में आपको कुछ कठोर निर्णय लेने होंगे। परिवार की सुख शांति के लिए आप धार्मिक कार्यों का आयोजन कर सकते हैं। पिता के प्रति अपनी जिम्मेदारियां निभाने के लिए आपको खर्चा करना पड़ेगा। दूर की यात्राएं भी करनी होंगी। आपको अपनी प्रतिष्ठा बनाए रखने के लिए दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। आपके विरोधी आपके कटु वचनों से नाराज होकर आपको बदनाम करने की कोशिश में रहेंगे। अपने व्यावसायिक प्रतिस्पर्धियों पर हावी रहने के लिए आप प्रसिद्धि के क्षेत्र में, एडवर्टाइजिंग, मार्केटिंग में आप कुछ निवेश कर सकते हैं। कुछ बड़े अधिकार प्राप्त लोगों से आपका संपर्क होगा। सिंह राशि वालों के लिए सूर्यदेव आपके राशि स्वामी होने के कारण आपके जीवन में आपका स्वास्थ्य, आपका व्यक्तित्व, आपका स्वभाव, आपका आत्मबल ऐसे विषयों पर प्रभाव रखते हैं। सूर्यदेव इस गोचर काल में आपके अष्टम भाव से गोचर करेंगे। सूर्यदेव का यह गोचर आपके लिए पूर्णतः अशुभ है, इसलिए सूर्यदेव के इस गोचर काल में आपको बहुत सचेत रहना होगा, विशेषतः स्वास्थ्य को लेकर। तेज बुखार हो सकता है, शारीरिक दृष्टि से कमजोरी रहेगी, दुर्घटना की संभावना है। इस कालखंड में किसी भी तरह के लड़ाई झगड़ों से दूरी बनाई रखिए, वाद विवाद टालते रहिए, शांति और संयम से सौम्य शब्दों का प्रयोग कीजिए, बड़ी जिम्मेदारियां लेने से बचिए। किसी भी तरह से वरिष्ठों से, पिता से या अधिकार प्राप्त व्यक्तियों से सहयोग की उम्मीद करना बेकार है। सरकारी काम भी इस महीने में हो सके तो टाल दीजिए। आपके मन में कुछ भय लगा रहेगा, आपका आत्मबल डगमगाएगा, आत्मसम्मान में भी आपको कुछ कमी महसूस होगी। आपके कार्यक्षेत्र में आपका ग्राफ नीचे की ओर जाने की संभावना है। कन्या राशि वालों के लिए सूर्यदेव आपके द्वादश भाव के स्वामी है, इसलिए आपके जीवन में खर्चा, जुर्माना, सजा, अनैतिकता, विदेश, हॉस्पिटल, अध्यात्म ऐसे विषयों पर सूर्यदेव का प्रभाव रहता है। सूर्यदेव इस गोचर काल में आपके सप्तम भाव से गोचर करेंगे। सूर्यदेव का यह गोचर आपके लिए अशुभ है। अपने जीवन साथी के कारण आपको खर्चा करना पड़ेगा। जीवन साथी के स्वास्थ्य के लिए या जीवन साथी के प्रति आपकी जिम्मेदारियों के लिए आपको खर्चा करना होगा। व्यापार में भी नुकसान भरपाई के लिए खर्चा करना होगा। बड़े विरोधियों से निपटने के लिए या कोर्ट केस के चक्कर में भी आपका खर्चा होगा। यह समय किसी भी तरह से वाद विवाद के लिए ठीक नहीं है। ऐसा करने पर आपके शत्रु बढ़ेंगे। आपके गलत आर्थिक नीतियों के कारण पिता का विरोध भी सहना पड़ेगा। नौकरी में वरिष्ठों की डांट फटकार के कारण आप अपमानित हो सकते हैं। आपकी कर्जे की फाइल में सरकारी नियमों के अनुसार कुछ कमियां रहने के कारण अटकी रहेगी। इस समय पर विदेश यात्रा आपके लिए कष्टमय रहेगी। पेट दर्द या गुह्य रोग इस समय पर आपको परेशान कर सकते हैं।
तुला राशि वालों के लिए सूर्यदेव आपके एकादश भाव के स्वामी है, इसलिए आपके जीवन में आपकी आमदनी, इच्छाएं, अपेक्षाएं, सभी तरह के लाभ, मित्र, हितैषी ऐसे विषयों पर सूर्यदेव का प्रभाव रहता है। सूर्यदेव इस गोचर काल में आपके षष्ठ भाव से गोचर करेंगे। सूर्यदेव का यह गोचर आपके लिए शुभ है। नौकरी में आपको अधिकार प्राप्ति होगी। नौकरी में अपने सहायकों से काम निकालने के लिए आपको जद्दोजहद करनी होगी। अपने अधिकारों का प्रयोग करना होगा। आप कुछ कर्मचारियों को दंडित भी कर सकते हैं। आपके सामर्थ्य में वृद्धि होगी। आपकी क्षमताएं बढ़ेंगी। बड़े से बड़े शत्रुओं से निपटने में आप समर्थ रहोगे। आप अपने सामर्थ्य से अपनी इच्छाएं पूर्ण करोगे। कई दिनों से अटके हुए पैसों की वसूली होगी। पैसों के लेन देन के व्यवहारों में आपको लाभ होगा, बड़ा धन लाभ होगा। अगर आप पर कोई कर्जा है तो वो भी आप चुकता करोगे। संतान के कारण आप किसी से लड़ाई झगड़ा कर सकते हैं। आपके स्वास्थ्य में सुधार आएगा, लेकिन इस कालखंड में आपके जीवन साथी का स्वास्थ्य बिगड़ सकता है। वृश्चिक राशि वालों के लिए सूर्यदेव आपके दशम भाव के स्वामी है, इसलिए आपके जीवन में आपके कर्म, आपका कार्यक्षेत्र, कमाई का जरिया, व्यवसाय, काम धंधा, सार्वजनिक पद प्रतिष्ठा ऐसे विषयों पर सूर्यदेव का प्रभाव रहता है। सूर्यदेव इस गोचर काल में आपके पंचम भाव से गोचर करेंगे। सूर्यदेव का यह गोचर आपके लिए अशुभ है। नौकरी व्यवसाय में चल रही दिक्कतों से आप परेशान रहोगे। आपके शत्रु आपकी परेशानी बढ़ा सकते हैं। संतान को लेकर कुछ चिंताएं रहेंगी। ऐसे समय पर क्या करना चाहिए इसे लेकर आपके दिमाग में संघर्ष रहेगा। आप बहुत क्रोधित रहोगे, चिड़चिड़ापन होगा, लेकिन याद रहे इसका आपके स्वास्थ्य पर असर हो सकता है। इस समय पर सुख शांति के लिए आप ईश्वरीय आराधना कर सकते हैं। अपने मनोरंजन के लिए कला संगीत में अपनी रुचि बढ़ा सकते हैं। प्रियजनों से सलाह मशवरा कर सकते हैं। इस कालखंड में आपके पिता का स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है, जिससे आपकी चिंताएं बढ़ सकती है। विद्यार्थियों को पढ़ाई पर ज्यादा जोर देना होगा। धनु राशि वालों के लिए सूर्यदेव आपके नवम भाव के स्वामी है, इसलिए आपके जीवन में आपका भाग्य, दूर की यात्राएं, उच्च शिक्षा, प्रसिद्धि, धर्म ऐसे विषयों पर सूर्यदेव का प्रभाव रहता है। और सूर्यदेव इस गोचर काल में आपके चतुर्थ भाव से गोचर करने वाले हैं। सूर्यदेव का यह गोचर आपके लिए अशुभ है। विशेषतः सुख शांति में कमी रहेगी। सुख सुविधाओं के अभाव में आप परेशान रहोगे। इसके साथ ही आपके मान सम्मान में भी कमी हो सकती है। नौकरी व्यवसाय में आपका ग्राफ नीचे की ओर जा सकता है। अपने हक के लिए, अपने अधिकारों के लिए आपको जद्दोजहद करनी पड़ेगी। घर या जमीन जायदाद के विवादों में आपके प्रयासों में कमी के चलते आपको नुकसान हो सकता है।
इस कालखंड में आपको अस्वस्थता और कमजोरी रह सकती है। किसी रोग के शुरुआती लक्षण रहने पर आपको रूटीन चेकअप कराना जरूरी रहेगा। माता-पिता के कारण कुछ चिंताएं बढ़ेंगी। इस समय पर यात्राएं थकान भरी रहेगी। विद्यार्थियों को पढ़ाई के लिए ज्यादा समय देना होगा। मकर राशि वालों के लिए सूर्यदेव आपके अष्टम भाव के स्वामी है, इसलिए आपके जीवन में दुर्घटना, लड़ाई झगड़े, शारीरिक पीड़ा, विश्वासघात, जीवन बीमा, पैतृक संपत्ति, अचानक धनलाभ ऐसे विषयों पर सूर्यदेव का प्रभाव रहता है। सूर्यदेव इस गोचर काल में आपके तृतीय भाव से गोचर करने वाले हैं। सूर्यदेव का यह गोचर आपके लिए शुभ फलदायी है। आप अपनी आर्थिक स्थिति में सुधार के लिए अपनी संपूर्ण क्षमताओं से प्रयास करोगे और आपके प्रयासों के परिणाम स्वरूप आपको धन लाभ भी होगा। आपकी कोशिशें फलदायी रहेंगी। पारिवारिक जिम्मेदारियां निभाने के लिए आप सक्षम बनोगे। परिवार में कुछ मंगल कार्य संपन्न होंगे। भाई बहनों के प्रति भी आप कुछ जिम्मेदारियां निभाओगे। आपकी क्षमताओं में, सामर्थ्य में वृद्धि होगी। इस गोचर काल में अच्छे स्वास्थ्य के लिए आप जिम या योगा शुरू कर सकते हैं। व्यवसाय में आपका कद बढ़ेगा। नौकरी में प्रमोशन के साथ नए अधिकारों की प्राप्ति होगी। आप अपने आप को मजबूत स्थिति में पाओगे। आपके शत्रु आपसे टकराने की हिम्मत भी नहीं जुटा पाएंगे। कुंभ राशि वालों के लिए सूर्यदेव आपके सप्तम भाव के स्वामी है, इसलिए आपके जीवन में विवाह, जीवन साथी, पार्टनरशिप, आपके विरोधी, व्यापार, कोर्ट केस, विवाद ऐसे विषयों पर सूर्यदेव का प्रभाव रहता है। सूर्यदेव इस गोचर काल में आपके द्वितीय भाव से गोचर करेंगे। सूर्यदेव का ये गोचर आपके लिए अशुभ है। इस गोचर काल में आपके धन संपत्ति में कमी रहेगी। पैसों की कमी के कारण आप चिंतित रहोगे। पैसों के मामले में किसी अनजान पर भरोसा करके नुकसान हो सकता है। पारिवारिक जिम्मेदारियां निभाने के लिए आपको जद्दोजहद करनी होगी। दाम्पत्य जीवन में चल रहे तनाव सुलझाने के लिए आपको समझदारी से अपनी सूझबूझ दिखाते हुए सौम्यता से पेश आना होगा। इस समय पर आपको अपने गुस्से पर नियंत्रण रखते हुए संयमित वाणी का प्रयोग करना होगा। आपके कटुवचन आपकी मुसीबतें बढ़ा सकते हैं। इस गोचर काल में आपके जीवन साथी का स्वास्थ्य आपकी चिंताएं बढ़ा सकता है। आपको खुद को भी आंखों से या गले से संबंधित बीमारी की शिकायत हो सकती है। मीन राशि वालों के लिए सूर्यदेव आपकी राशि से षष्ठ भाव के स्वामी है, इसलिए आपके जीवन में नौकरी, अस्वास्थ्य, शत्रु, कर्जा, किराए के लेन देन, ननिहाल ऐसे विषयों पर सूर्यदेव का प्रभाव रहता है। सूर्यदेव इस कालखंड में आपके राशि में गोचर करेंगे। सूर्यदेव का ये गोचर आपके लिए अशुभ है।
इस गोचर काल में आपको स्वास्थ्य की शिकायत रहेगी। तेज बुखार हो सकता है, पैरों में दर्द रह सकता है, यात्राओं के कारण थकान और कमजोरी रहेगी। आर्थिक नुकसान के कारण आपको चिड़चिड़ापन महसूस होगा। बढ़ते खर्चे और बढ़ता कर्जा आपको और अधिक चिंतित करेगा। नौकरी में भी बढ़ती जिम्मेदारियां और काम के बोझ के कारण आप परेशान रहोगे। आपके शत्रु आपको अपमानित करने की कोशिश में रहेंगे, आपको गिराने की, डीमोरलाइज करने की कोशिश करेंगे। इससे आपका गुस्सा बढ़ सकता है। लेकिन इस गोचर काल में आपको अपने आप पर नियंत्रण रखते हुए संयम से काम लेना होगा, नहीं तो इसका प्रभाव आपके दाम्पत्य जीवन पर पड़ सकता है। आपका जीवन साथी आपसे नाराज हो सकता है। सभी के स्वास्थ्य एवं सुख समृद्धि की शुभकामनाओं के साथ विदा लेता हूं। अभी के लिए इतना ही। RightView Astro चैनल देखते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट भी कीजिए। धन्यवाद।